भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी चार धाम राजमार्क विकास पर योजना का आज शुभारंब करेंगे। से गुजरते हुए पक डंडियों से सड़कूं तक का सफर तै किया है। भी मौसम में ये यात्रा सुरक्षित एवं सुगम बनाने के लिए केंद्रिय परिवहन मंत्री श्री नितिन गटकरी जी के नित्रित्व में परिवहन मंत्राले ने 12,000 करोड रुपए लागत की चार धाम राजमार्क विकास पर योजना बनाई है। 900 किलोमेटर लंबे टू लेन पेवड शोल्डर की साथ नैशनल हाईवे विकास को गहन सर्वेक्षन और अध्यन के बाद साथ पैकेजेस के माध्यम से आकार दिया है। जिसकी शुरुवात रिशिकेश से होगी। रिशिकेश से धारासू 144 किलोमीटर एनच चौरानवे का विकास खर्च 1627 दशमलव 50 करोड रुपई। टनकपुर से पिथोरागड 148 किलोमीटर नैशनल हाईवे 125 का विकास खर्च 1557 करोड रुपई। इन मारगों पर कुल 132 पुलों की शरंखला बनेगी। जिसमें 25 हाइफलर्ड लेवल ब्रिज और 107 मैनर ब्रिज शामिल है। बाइपास कई शहरों को जाम फ्री बना देंगे। चार धाम क्षेत्र की नदियां और हिम गिरी का पानी सडकों की बरबादी में एहम भूमिका निभाते हैं। जगह जगह रिवर प्रोटेक्शन वॉल, 3889 कलवर्ड राज मार्गों की सुरक्षा का हल बनेंगे। पागल नाला, लांबागड जैसे 38 लैंड्सलाइट स्पोट पर स्टील जाली, सॉयल नेलिंग, गैवियन वॉल, स्क्वार मैस वेजिटेशन, जियो सिंथेटिक ट्रीटमेंट की आधुनिक तक्नीक का उप्योग होगा। देव प्रयाक जैसे तीन सिंकिंग जोन का ट्रीटमेंट भूस खलन से सडकों को सुरक्षित करेगी, चार वायडक्ट का निर्मान होगा, जिसमें मरीन पॉइंट रिवर वायडक्ट तथा सोन गंगा अलकनंदा नदी के पानी से सोन गंगा की 775 मीटर लंबी माउंटेंट वायडक्ट राजमार्ग को 25 मीटर उंचा पहुचा देगी, दो महत्वपून टनल भी विक्सित होंगी, 5 किलोमीटर सिल्क यारा बैंड टनल 25.5 किलोमीटर अंतर को कम कर देगी और परियावरन अनुकूल बना देगी, पेट्रोल और डीजल की बड़ी बचत के साथ कभी ठकान से चूर करने वाली ये यात्रा, अब केवल 10 मिनिट की प्रदूशन मुक्त सुखदाई यात्रा बन जाएगी, जगह जगह इमजेंसी ले बेज विक्सित होंगे, जो परेशानी भरी यात्रा को आनंद मई बनाएंगे, 4 धाम यात्रा, सभी मौसम में सुगम एवं आ भूमी का निभाएंगे, वर्ष 2020 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने का लक्ष है, भूमी अधीग्रहन और प्रभावित लोगों का पुनरवास भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है, प्रोजेक्ट की उपलब्धियों में शामिल है, एक्सिडेंट स्पॉट एवं उपनाओं के आकड़ों में उलेखनीय कमी, खत्रे की सूचना वाले बोड जन सुविधा के पत दर्शक बनेंगे, जो तीर्थ यात्रियों एवं परेटकों में सुरक्षित यात्रा के विश्वास को कई गुणा बढ़ाएंगे, हजारों युवाओं को रोजकार, चीन से स भारती सीमा को सुरक्षा और यात्रा के समय में 30 से 40 प्रतिशत कमी, चारधाम राजमार्क विकास पर योजना, उत्तराखन राज्य की आर्थिक एवं सामाजिक उन्नती तथा पहाडिक शेत्रों के विकास में मील का पत्थर साबित होगी